तो दादा सोने से कहते हैं कि उसका असर क्या होता है आपके ब्लड फ्लो पर पढ़ता है और जब ब्लड फ्लो पर इसका असर पढ़ता है और ब्लड फ्लो धीमा पढ़ जाता है तो आपकी धमनिया आट्रेस है उसमें खून का आना जाना भी कम हो जाता है और जिसका मतलब सा कि दिल के ऊपर खत्रा है तो ऐसे में ये सर्कुलेशन बिल्कुल जबर्दस तरीके से दोड़ती भागते रहे हाईवे के तरह उसके क्या उपाए है यह तो आजकल तो हाट का इतना खतरना खेल हो गया है स्कूल के बच्चे यहां तो गुर्कुल के बच्चे तो कौन स्वस्त है स्कूल के बच्चे बसता पीछे है पीठ पर और चलते चलते लुड़क रहे हैं यह बच्चों की आलात है बच्चे खेल के मैदान में खेलते खेलते ही उनको हाट अटेक हो रहा है बेंस्टोक हो रहा अब इन बच्चों को तो देख करके किसी दूसरे को हर्ट टैग ना हो जाए इतना सुंदर करते हैं होगा ने देख के खोश होगे कि अब यह अभ्यासों के लिए तो आपने आपको बड़ा साधना पड़ता है इन्होंने पतंजली का सात्विक आहार्थ हम आगे नुटिशन के उपर भी बात करेंगे एक दिन बहुत जरूरी है यह मैल नुटिशन के वज़े से लोग बच्च हालात हो गई है तो बच्चे बल्वाल तो यह को मुखा असन पहुत ही चबरदस हाट के लिए और जो मैं बता रहा था भुजंगा असन यह कि तस बार से सुरू करके अब तो सो सो बार तक लोग करने लग गए ऐसे यह ऐसे और ऐसे यह और हाँ मखाना मखाने के खीर लोगों को बोलते हैं तो एक नया फार्मोरेशिशन ढूंड़ा मैंने तीन दिन पहले आपको बताए भी था जब आप पूछ रहे थे कि आपको आम खा करके फुनशियां क्यों नहीं होती तो हम दूद में मखाने भिगो देते हैं फड़ा हलका सा से क तोदे से घीमे से कर गर्मogarm दूद में डाल देया और बाद में 15-20 मिनट में वो दूद में पूरे रज जाते हैं उसमें रच बच जाते है और फिर उसके बाद उनको खाओ मकानों को तो ये अरिद्रा के लिए और अतिनिद्रा के लिए दोनों के लिए ही बहुत अच्छे हैं और हाट के लिए मनें बता दिया मकरासन और ये भुजंगासन ऐसे और ऐसे ऐसे करें और भाई ये जो मेरे साथ दाएं बाई तरफ जो पेर योगा चल रहा है ये एडवांस योगा भाई संभल संभल के करना और पूजा जी की तरह मिजी की तरह पहले मिट्टी पाई करना गिरोगे पडोगे ये तो हाड लेंड पर कर रहे है